देखे से लिखे से सेटिंक्स अर यहां पर कुछ जका एक सब्सक्टिकु आप यहां से कोई भी क्रेंजी सिलेक्ट कर सकते हैं बाइ डिफाल्ट आपको यहां पे USD नजर आएगा आप इसी को रहने दें आपका जितना भी चैनल का रेवन्यू होगा जितनी भी आपकी अर्निंग होगी वो सारी की सारी US डॉलर में आपको शो होती जाएगी उसके बाइ नेक्स है चैनल यहां पे आते हैं यहां पे आपने सबसे बिल एक कंट्री को सेलेक्ट करना है पाकिस्तान उसके बाद आपने कीवर्ड यहां पे राइट करने हैं अपने चैनल से रिलेटेड यहां के आपके चैनल को अगर कोई सर्च करता है यह जो मेरा चैनल है Tech के नाम से जो मैंने यहां पर create किया है मैंने यहां पर write किया है HTML, web designing, web project, CSS, JS यह मैंने channel से related यहां पर keywords write किये हैं 500 words write करने की यहां पर आपको permission है क्या होगा कोई भी user आके YouTube पर search करता है HTML तो मेरा channel भी searching में आएगा क्यूं क्यूंके मैंने यहां पर keyword यूज किया है तो आपका जो भी topic होगा आपने उसे related यहां पर keywords 500 keywords आपने write कर देने है उसके बात है जी advanced settings में आते हैं यहां पर आपने select करना है कि आपका जो content है वो kids के लिए है या नहीं तो यहां पर आपने click कर देना है no set this channel as not made for kids अगर तो आप लोगों का channel वाकिए kids का content आप create नहीं कर रहे है तो आपने no पर click कर देना है अगर आपका कुछ channel ऐसा है जिसमें आप kids के लिए content create कर रहे है then आपने यहां पर yes पर click कर रहे है तो मेरे चैनल के जो content है वो kids के लिए नहीं है इस वजह से मैं यहां पर no को select करता हूँ उसके बाद next आपने क्या करना है यहां पर subscriber count यह by default check है आप इसको on check भी कर सकते हैं आपने access channel पर देखा होगा लोगों के जो subscriber हैं वो कितने हैं वो वहां पर show नहीं हो रहा होता और mostly जो लोग हैं उन्होंने इसको वैसे show किया होता है कि उनके फर्स करें 100K subscriber हैं 200K subscriber हैं जितने भी हैं इस पर आपने click कर देना है तो आपके जो subscriber हैं वो लोग देख सकते हैं यह कर लिए है उसके बाद next आपने जाना है आपका cell number क्या है आपके cell पे code आएगा वो code आपने enter करना है और आपका cell verify हो जाएगा जब आपका cell verify हो जाएगा जयन यह वाला जो button है यह जो text आपको नदरा रहा है यह से green हो जाएगा जब यह green हो जाएगा वीडियो more than 15 minutes custom thumbnails, live streaming appealing content ID claims ये वाले जो features हैं ये आपके channel पे allow हो जाएंगे आपको ये permission दे दी जाएगी then आपने इसको कर ले हैं यहाँ पे save ठीक है जी save करने के बाद next आते हैं जी upload defaults में यहाँ भी थोड़ी सी correction कर लें last video में मैंने जो description के बारे में बात की थी के description हमने जो last video में एट की थी के हर video के नीचे आएगी वो वहाँ पे थोड़ी सी mistake है वो जो description थी वो basically channel की description थी ये वाली जो description है ये है upload defaults यानि के जो भी आपने videos गर upload करनी है defaults आप कुछ यहाँ पे setting कर सकते हैं मतलब मैं चाहता हूँ के मेरी हर video के नीचे ये description आनी चाहिए या मेरी हर video के नीचे ये वाले जो links हैं मैंने यहाँ पे place की हैं ये आने चाहिए इन links में आप channel को subscribe करने का link एड़ कर सकते हैं facebook page का link एड़ कर सकते हैं instagram का link एड़ कर सकते हैं जो भी आप यहाँ पे अड़ करना चाहते हैं और ऐसी description यानिक ऐसी wording जो आप चाहते हैं कि हर video के नीचे suitable है हर video के नीचे आनी चाहिए वो आपने यहाँ पे write कर लेनी है ठीक है ये video के नीचे content आजाएगा then visibility में आपने आने यहाँ पे unlisted को आपने select कर लेना है और उसके बाद tags अब यहाँ पे tags का क्या काम है यहाँ पे tags वो वाले add करने हैं जो आपकी हर video पे apply हो सके for example मैंने यहाँ पे write किया अफ्यास भाहिए मैं अपने channel पे हर video के नीचे यह tag यूज करता हूँ ठीक है it means कि यह वाला ऐसा एक journal या common tag है जो कि हर video में use हो सकता है इसी रिके से मैंने यूज करते है tutorial भाई फ्यास भाहिए web development यह वाले common tags हैं जो कि हर video में use कर सकते हैं तो आपने अपने channel से related अपने topic से related कुछ tags आपने यहाँ पे add कर लेने हैं जो कि आप चाहते हैं कि हर video में जब भी आप tags के section में जाएं वहाँ पे ये वाले tags पहले से लिखे हुए मुझूद हो next आपने आना advanced settings में यहाँ पे जो भी license यहाँ पे select होगा उसको आपने select रहने देना है यहाँ भी आपने अपने channel की category को select करना है ठीक है जो भी channel आपका sports से related है, travel से related है, gaming से related and so on जो भी है, मैंने यहाँ पे education को select किया है उसके बाद video language आपकी videos किस language में है मैं उर्दु में बात गया रहा हूँ तो आपने यहाँ पे अगर तो आपकी video उर्दु में उर्दु सेलेक्ट कर लें English में है तो English सेलेक्ट कर लें है, Hindi में है या जो भी language है वो आप यहाँ पे select कर लें उसके बाद caption certificate इसमें आपने first one पे click कर देना है then यहाँ पे title and description language आपकी video का जो title होगा या description होगी, वो किस language में होगी वो normally हम English में ही write करते हैं UK क्योंकि हम यहाँ पे UK की English बोलते हैं तो यह आपने select कर लेना है then है comments यहाँ पे आपकी अपनी मर्जी है कि आप सारे comments को allow करना जाते हैं कि आपकी video पे आ सके या आप यहाँ पे यह select करते हैं कि hold potentially inappropriate comments for view hold all comments for view disable comments आपकी अपनी मर्जी है आपने एकसर देखा होगा लोगोंने comments disable किया होते है मैंने वैसे यह वाली selection की हुई है कि comments ऐसे जो potentially inappropriate है वो hold कर लिए जाएं ताकि मैं पहले पढ़ूं, review करूं then मैं उनको allow करूं यह आपकी अपनी मर्जी है आप तमाम comments को allow करना चाहते हैं then आपने इसको कर देना यहां पे save ठीक है जी, यह साथ-साथ changes आप save करते जाएएगा ताकि सारी की सारी जो changes हो save होती जाएए permission यहां पे देखें, यह channel है जी मेरा और मैं channel का honor हूँ आप यहां पे अपनी team भी बना सकते हैं आप जाते हैं, आप उसका email address write करें उसको access manager की देनी है, editor की देनी है, editor limited and so on जो भी आप की team की अगर तो members हैं तो आप इसको use कर सकते हैं, अगर नहीं है तो आप इसको रहने दे community यहां पे आप moderator, approved users, hidden users, और blog words ठीक है, जैसे मैंने यहां पे लिखा हुगा है, आप नएक से देखा होगा, वीडियो के नीचे लोग comments वगएरा कर देते हैं, सब और सब, या ऐसे ही को लिंक वगएरा comment कर देते हैं, तो आप यहां पे उनको block कर सकते हैं, कि यह वाले words हो है, कि मेरी वीडियो के नीचे है, मेरे जो comments का section है, वहां पे word नजर नहीं आने चाहिए, अगर आप किसी user को hidden करना चाहते हैं, तो यहां पे उसको आप paste कर सकते हैं, उसका name, या उसका जो भी channel का URL वगएरा है, और ऐसे user जिनको आप approval देना चाते हैं, approved करना चाते हैं, वो कर सकते हैं यानि के जो आपके साथ मिल के काम करें, और उसके बाद block links, आप यहां पे भी links वगएरा को भी block कर सकते हैं, hashtag वगएरा को, तो अगर आप करना चाहते हैं, तो इस पे भी आप click कर सकते हैं, उसके बाद next is defaults, comments on your new videos, ठीक है, यहां पे आपके अपनी मर्जी है, मैंने आपक live chat, यह भी आप इसको भी select कर सकते हैं, कि जी कोई भी user, अगर तो कोई घलत comment कर सकता है, यह घलत wording यूज कर रहा है, तो वो सबसे पहले आपके पास permission के लिए उसका comment है, then वो approve होना चाहिए, तो आप इसको यहां पे save कर सकते हैं, उसके बाद, चलें इसको save कर लें, उसके next last पे है, agreements, यह all use of the services, subject to YouTube terms of services, तो यह जो भी YouTube की terms गहरा है, उसके according आपका agreement होगा, यह जी जी कुछ general settings, जो के आपने चैनल पे कर लेनी हैं, जो के बहुत ज्यादा important है, और यह complete आपका चैनल कस्टमाइज भी हो चुका है, और उसकी settings गहरा भी हो चुकी है, इंशाला है, नेक्स वीडियो में हम discuss करेंगे, कि वीडियो को आपने अपलोड कैसे करना है, और कौन कौन सी चीज इंपोर्टन्ट है, रौाम जाद रखा करेंगे और चैनल जोने सब्क्राइब नहीं क्या सब्सक्राइब करें, अल्लाव जोना से.